आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप अपने ओपर रिनोइट में कॉल कर रहे हैं और यहाँ पर कॉल नहीं लग रहा है कॉल करने पर आ रहा है कॉल एंडिड तो यह कॉल एंडिड प्रॉब्लम ठीक कैसे करें तो इसके लिए फोन की सेटिंग्स ओपन करि यह हमने सिम वन पर किलिक किया उपर अब यह इनेबल आएगा अगर आपका यह बंद है तो इससे ओन करिए इनेबल करिए इनेबल ओन करने के बाद नीचे वोल्टी कॉल्स आएगा अगर आपका यह वोल्टी कॉल्स बंद है तो इससे ओन करिए इससे ओन करने के बाद नी टाइप आएगा इसपे किलिक करिए अगर आपका ये 2G, 3G, 4G यहाँ पर select है तो उपर आएगा ये 5G, 4G, 3G, 2G auto तो इसे select करिए ये select करके नीचे operator आएगा अपरेटर पर किलिक करिए उपर auto select आएगा इससे बंद करिए नीचे off करिए फिर से off करिए, अब ये network searching लेगा, तो कुछ second wait करिए, अब जब आपका ये sim card अपने आप network select करेगा, उसके बाद auto select on करिए, ये on करने के बाद यहाँ पे back आए, setting में नीचे additional setting पे किलिक करिए, और इस पे किलिक करके नीचे आकर backup and reset पे किलिक करिए, reset phone पे किलिक करिए, उपर reset network setting पे किलिक करिए, अब नीचे reset network setting पे किलिक करिए, ये करने से कोई data कुछ delete reset नहीं होता है, तो हमने ये पहले से कर लिया है, तो इसे cancel करेंगे, back करेंगे, बट आप reset पे किलिक करिए, और network settings रिसेट करिए, उसके बाद phone को बंद करके चालू करिए, phone को restart करिए, और चेक करिए आपके ओपर इनोइट में कॉल करने पर कॉल एंडेड नहीं हो रहा है तो अगर ये वीडियो पसांद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें